राज्यसभा सांसद Ramchandra Jangra आज Gohana पहुंचे हैं, इनसे बात करते हैं। जिस तरह से Gohana में उनतीस तारीख को जो है अमित Shah की Rally होने जा रही है, उसको लेकर क्या कहना है, किस तरह की तैयारियां हैं, कौन कौन यहाँ पहुंचेगा? जांगड़ा साहब, आप भी यहाँ पहुंचे हो और न्योता दे रहे हो अमित Shah की Rally को लेकर, क्या कहना है?
देखिए, हमारे हिंदुस्तान के नरेंद्र भाई मोदी जी प्रधानमंत्री जी के बाद दूसरे नंबर के व्यक्तित्व माननीय गृह मंत्री जी, जो कि मैं समझता हूँ दुनिया जैसा मानती है कि सरदार पटेल जी के बाद ऐसे गृह मंत्री जी पहली बार आए हैं जो राष्ट्र के हित में हर कठोर से कठोर फैसला लेने के लिए कभी हिचकते नहीं हैं और धारा 370 की समाप्ति करके उन्होंने दिखाया है। और आज पूरे देश के अंदर ना कोई नक्सलवादी घटनाएं होती हैं, ना कोई उग्रवादी घटनाएं होती हैं। देश का आंतरिक जो मामला है, जो गृह मंत्री की जिम्मेवारी होती है, पूरी तरह से शांतिपूर्ण है। और सीमाओं पर भी हमारे प्रहरी पूरी तरह से जो बीएसएफ है, सीआरपीएफ है, सारे गृह मंत्रालय के ही अधीन काम करती हैं। ये हमारी जो कोस्टल एरियाज़ में हैं, ये जितनी फोर्सेज हैं गृह मंत्री जी के अधीन काम करती हैं, ये भी सारे के सारे सजग प्रहरी के रूप में काम कर रहे हैं। और जहाँ कहीं भी राष्ट्र की रक्षा को चुनौती आती है, चाहे वो आंतरिक है चाहे बाहरी है, वहाँ पर मुंह तोड़ जवाब दिया जाता है उस चीज़ का। तो ऐसे गृह मंत्री जी हमारे क्षेत्र में आ रहे हैं, तो हम एक गौरव का विषय है हमारे लिए। और आज मैंने पूरे इलाके के एक्स सरपंचों की, मौजूदा सरपंचों की, का पार्टी के कार्यकर्ताओं की बैठक ली है रेस्ट हाउस में। वो उसमें 300-400 के लगभग हमारे कार्यकर्ता आए थे और सभी ने गर्मजोशी के साथ वहाँ सज धज के और ट्रैक्टरों और अपने वाहनों के साथ नारे लगाते हुए नगाड़ों के साथ आने का सबने आश्वासन दिया है। तो ये भव्य Rally होगी और हमारे लिए ये गौरव के क्षण होंगे कि ऐसे व्यक्तित्व के धनी जिनके ऊपर पूरा राष्ट्र गर्व करता है, वो हमारे Gohana में एक मेहमान के रूप में आ रहे हैं।
जांगड़ा साहब, Rally में और कौन कौन पहुंच सकते हैं और क्या प्रयास लगाए जा रहे हैं, क्योंकि Gohana राजनीति का गढ़ रहा है, कोई बड़ी सौगात भी Gohana के लिए हो सकती है, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से जो है Gohana को जिला बनाने की मांग भी उठ रही है, क्योंकि चुनाव में जब पहले चुनाव थे तो बीजेपी के मैनिफेस्टो में था कि Gohana को जिला बनाया जाएगा, तो इस तरह की बात चर्चाएं चल रही हैं, तो क्या लगता है?
देखिए, जिले वगैरह का तो जो विषय होता है ये तो प्रदेश सरकार का विषय होता है। इसमें गृह मंत्री जी की Rally में इस किस्म की बात नहीं की जाती है। अगर कोई केंद्र के प्रोजेक्ट के विषय में माननीय मुख्यमंत्री जी ने उनसे बात की होगी तो वो ज़रूर उसके विषय में मंच के ऊपर से ही घोषणा करेंगे, क्योंकि प्रदेश सरकार से अगर कोई मांग होती है तो मैं यहाँ प्रतिनिधि के रूप में पाँच साल मैंने काम किया है और मैंने मुख्यमंत्री जी से डिमांड, जितनी डिमांड की वो पूरी करके गए हैं। हज़ारों करोड़ रुपया Gohana के विकास के ऊपर लगा है। लेकिन अगर कोई केंद्रीय प्रोजेक्ट के लिए कोई बात करते है तो फिर वो राज्य सरकार करती है। तो राज्य सरकार ने अगर अपने उसमें एजेंडे में कोई बात रखी है तो गृह मंत्री जी उनतीस तारीख को अपने संबोधन में बता देंगे सारी बात।
Rally से पहले लेकिन काफ़ी विरोध हो रहा है Rally का, किसान विरोध कर रहे हैं, सरपंच विरोध कर रहे हैं, उसको लेकर किस तरह से?
नहीं, Rally का कोई विरोध नहीं है। वो तो किसान गन्ने के भाव की डिमांड कर रहे हैं, सरपंच कह रहे हैं कि दो लाख से ऊपर के काम जो उसमें पोर्टल पर डालने की बात करी है, उसको बंद करो और सीधे सरपंच को पावर दो कि दस लाख के काम वो डिपार्टमेंटल तौर पर अपने लेवल पर सीधे करा दें। उसमें रैली के विरोध की बात नहीं है, वो अलग डिमांड है। और गन्ना किसानों की आज दस रुपये कुंटल बढ़ोतरी कर दी गई है। तो जहाँ तक सरपंचों का विषय है उसका भी समाधान कर दिया जाएगा। और मैं तो अपने किसान भाइयों से भी यही कहता हूँ कि भाई अपने देश का नुकसान होता है कोई भी काम बंद करने में, इसमें अगर मिलें बंद होगी तो आगे गर्मी का समय आ जाएगा, उसमें गन्ने का वेट भी कम हो जाएगा, किसानों को भी नुकसान होगा, रिकवरी रेट भी मिल का कम आएगा, वो मिल को भी नुकसान होगा। मिल भी किसानों की है, कोऑपरेटिव सेक्टर की मिलें हैं, तो ये दोनों तरह से किसान का ही नुकसान है। अब पिछले काफ़ी लंबे समय से मिलें घाटे में चल रही थी, उनको मुनाफे में लाने के लिए सरकार नई टेक्नोलॉजी के माध्यम से नए उससे कर रही है प्रयास के मिल घाटे में ना रहें। तो जैसे दस रुपये आज मुख्यमंत्री जी ने घोषणा कर दी है, आगे जैसे जो भी फिजिबल होगा आगे भी बढ़ा दिया जाएगा। लेकिन अगर विकास का पहिया रुकता है, किसी मिल का पहिया रुकता है, तो वो राष्ट्र का ही नुकसान है, अपने किसान का ही नुकसान है, उसको नहीं करना चाहिए। मेरी अपील है कि वो मिलों को चलने दें, गन्ने की सप्लाई जारी रखें, अपनी डिमांड का लोकतांत्रिक जो भी तरीका है उसके हिसाब से लोकतंत्र में सबको अधिकार है, उसको बेशक करें।
ई टेंडरिंग को लेकर सरपंच विरोध कर रहे हैं, सुनने में आ रहा है कि दो लाख की जो समय सीमा तय की गई उसको बढ़ाया जा सकता है, कितना हो सकता है, कुछ है इस तरह का आइडिया?
नहीं, इसका समाधान निकलेगा, क्योंकि जब कोई दुनिया में अगर सबसे कठिन काम है तो वो व्यवस्था परिवर्तन का ही है, और व्यवस्था परिवर्तित होती है तो नई चीज़ को समझने में भी, उसको अपडेट होने में भी समय लगता है। तो ये सरपंचों की भी ये डिमांड है जो, क्योंकि हर एक आदमी ई टेंडरिंग की व्यवस्था को नहीं समझ पाता है और इतना सिस्टम अभी डेवलप नहीं है। कई बार ये पोर्टल जाम हो जाते हैं, कई कई दिन तक खुलते नहीं, अधिकारियों को भी मुश्किल हो जाती है। तो वो मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में सारी चीज़ें हैं, उसका भी समाधान जल्दी समय में निकल जाएगा।
इस तरह से रेट कुछ बढ़ाने की बात सामने आ रही है कि दो लाख से बढ़ाकर दस लाख रुपए तक किया जा सकता है, कुछ इस तरह की बात है कोई?
नहीं, कामों का जो आप कह रहे हो दो लाख से बढ़ा के, वो है, हमने प्रदेश कार्य समिति में भी अपने विधायकों ने, सांसदों ने भी ये बात मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में ला दी है कि इसके कुछ सीमा बढ़ा दी जाए, सरपंच जो अपने लेवल पर काम करवा सकें। तो उन्होंने काफ़ी सीमाएं तो बढ़ाई हैं, लेकिन वो सिस्टम पोर्टल का है, उसमें भी कुछ ढील देने के लिए कहा है। जब तक ये लोगों को ट्रेनिंग दी जाए, प्रशिक्षित किया जाए और पोर्टल व्यवस्था पूरी तरह से काम करने लग जाए, तब तक थोड़ा सा इसमें ढील दे के और पुराने सिस्टम के अनुसार चलाएं। तो वो भी मोदी जी का विज़न है कि पूरा देश डिजिटलाइज हो तो उसमें पारदर्शिता आ जाती है। उस विज़न के हिसाब से ही मुख्यमंत्री जी ने फैसला किया है। लेकिन नया सिस्टम अपडेट करने में थोड़ा सा कठिनाई आती है, वो है कठिनाइयाँ, मैं समझता हूँ, तब तक उसका भी समाधान सरकार निकाल देगी।
जांगड़ा साहब, रैली में कौन कौन पहुंचेगा? मैन मैन कौन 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 होगा?
ये मुख्य आकर्षण तो हमारे गृह मंत्री जी हैं और बाद में तो जो भी और भी नेता आएंगे वो तो मंच पर पता चलेगा कौन-कौन आते हैं।
किसी का प्रोग्राम फाइनल हुआ हो अभी तक, जिस तरह मुख्यमंत्री के सफर Haryana के सारे मंत्रिमंडल तो मौजूद रहेंगे, कोई केंद्र से साथ में कोई और किसी नेता का?
मुझे इस विषय में मेरी जानकारी नहीं है, क्योंकि स्थानीय सांसद हमारे रमेश कौशिक जी वो रैली के संयोजक बनाए हैं, शायद आप उनसे ये बात पूछ सकते हैं।
कोई प्रोग्राम और इसके अलावा कोई फिक्स हुआ कहीं पे जाने का अमित Shah जी का?
अमित Shah जी गन्नौर जाएंगे अपने, नहीं Gohana अब तक दूसरा कोई प्रोग्राम नहीं है, गन्नौर का उनका, हाँ गन्नौर का प्रोग्राम, उसके बाद उनका पार्टी कार्यालय में कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे।
Gohana Gohana Rally के बाद गन्नौर का प्रोग्राम सोनीपत।
हम्म, सोनीपत।
अब इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। Gohana से पंजाब केसरी के लिए सुनील जिंदल।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।